राहुल, हमारी कॉलोनी में रहने वाली शर्मा आंटी का इकलौता बेटा। कॉलोनी की लड़कियाँ तो उस पर फिदा थीं और हूँ भी क्यों ना, देखने में वो था ही कुछ ऐसा। और ऊपर से फॉरेन रिटर्न, डॉक्टरी की पढ़ाई पूरी करके आया हुआ था। पैसे की भी कोई कमी नहीं थी उनके घर। और शादी के लिए तो बस लड़कियों की लाइन सी लगी थी उसके लिए। एक मैं ही थी जिसे उससे शादी करने में कोई इच्छा ही नहीं थी। इसीलिए नहीं कि मुझे उसमें दिलचस्पी नहीं थी, बल्कि इसीलिए कि मुझे पता था कि वो मेरा कभी हो ही नहीं सकता, या यूँ कहूँ कि वो मेरे बारे में कभी सपने में भी नहीं सोच सकता। और इन सब के पीछे की बस एक ही वजह थी, और वो थी मेरा सांवला रंग। आँखें बड़ी बड़ी, सीधे लंबे बाल, पर बस एक ही दाग था, वो था मेरा सांवला रंग। और सोचने वाली बात ये थी कि डॉक्टर राहुल मुझे क्यों पसंद करेगा। देखा जाए तो बाकी सारी लड़कियाँ देखने में मुझसे कई ज़्यादा सुंदर, पढ़ी लिखी और अमीर थीं, और मैं एक सामान्य परिवार से। एक दिन मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा था। मैंने कहा, चलो डॉक्टर को दिखा कर आते हैं। मैं तैयार हुई और माँ मुझे राहुल के क्लिनिक पर ले आई। मैंने कहा, माँ तुम मुझे यहाँ क्यों लेकर आई हो? इनकी फ़ीस तो बहुत ज़्यादा है। माँ ने कहा, चुप रहो तुम, इसी बहाने वो तुम्हें देख भी लेगा, क्या पता तुम उसे पसंद आ ही जाओ। ये सुनकर मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मुझे इस बात पर खुश होना चाहिए या फिर बुरा लगना चाहिए। कितनी नामुमकिन सी बात थी। और फिर हम दोनों अंदर गए। माँ ने अपनी पहचान बताई कि वो राहुल के पापा के दोस्त की पत्नी है। राहुल ने भी कहा, हाँ पहचाना मैंने। फिर माँ ने कहा, ये मेरी बेटी पूजा है, इसकी तबीयत ठीक नहीं है आज। राहुल ने मेरी तरफ देखा और मेरा बीपी चेक करने लगा। मुझे बड़ी हैरानी हुई कि वो मेरा बीपी फिर से क्यों चेक कर रहा है, जबकि नर्स ने पहले ही बीपी और वज़न चेक करके एक कागज़ पर लिखकर दे दिया था। अचानक हम दोनों की नज़र एक हुई और मैं जैसे उसकी आंखों में खो गई। उसने कहा, चिंता करने वाली कोई बात नहीं है, बस बीपी लो है, मैं दवाई दे देता हूँ, ठीक हो जाओगी तुम। हम घर आ गए। रात भर मैं सो नहीं पाई। कुछ तो बात थी उसकी आंखों में जो मैं समझ नहीं पा रही थी, और चार पाँच दिन बाद जो हुआ उस पर तो मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा था। राहुल ने पापा से मेरे रिश्ते की बात की। मैं हैरान भी थी और खुश भी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि उसने मुझे कैसे पसंद किया। मेरी माँ ने मुझसे कहा ही था, वो विदेश से पढ़कर आया है, उसकी सोच सुंदरता को लेकर अलग होगी, और तुम्हारा सिर्फ रंग सांवला है, वरना तुम बाकी लड़कियों से भी ज़्यादा सुंदर हो। हमारी शादी तय हो गई और ये बात पूरी कॉलोनी में आग की तरह फैल गई। सभी बस यही बातें किए जा रहे थे कि आखिर राहुल ने इतनी सारी लड़कियों को छोड़कर मुझे ही क्यों पसंद किया। हमारे घर में तो बस खुशियाँ ही खुशियाँ थीं।
राहुल मुझे रोज़ फ़ोन करता, मैसेज करता, कहता कि कैसे वो मेरी पहली नज़र में ही क्लीन बोल्ड हो गया था। मेरी आँखें उसे बहुत पसंद आई हैं। उसके ऐसे बोलने से मुझे भी माँ की बात सच लगने लगी कि वो विदेश से पढ़कर आया है, उसके विचार करने का तरीका अलग है। मैं मन ही मन खुश थी कि राहुल को कुछ तो पसंद आया, जिसकी वजह से उसने सीधा मेरा हाथ ही मांग लिया। शादी का सारा खर्चा राहुल के घर वाले ही करने वाले थे, हमें कुछ भी करने नहीं दिया। यहाँ तक कि हमारे रिश्तेदारों के कपड़े भी उन्होंने ही गिफ्ट किए थे। मेरा शादी का जोड़ा और बाकी के कपड़े तो डिज़ाइनर थे, जिनकी कीमत लाखों में थी। सोना तो इतना चढ़ाया जितना हमने कभी सपने में भी नहीं देखा होगा। हमारी शादी हो गई। स्टेज पर राहुल की मौसी की लड़की आई और उसके कानों में धीरे से कहने लगी कि भैया, तुम्हारी चॉइस को क्या हो गया है? तुम्हारी चॉइस तो बड़ी क्लासी रहा करती थी। फिर अब मुझे वो सब सुनकर बड़ा बुरा लगा, मुझे रोना आ गया। राहुल ने उसे फटकारा और स्टेज से नीचे उतार दिया, लेकिन मेरा रोना बंद नहीं हुआ। मेरी वजह से राहुल को सुनना पड़ा। शादी हुई और मैं राहुल के घर पहुँची और उसे घर तो कहा ही नहीं जा सकता था, वो तो पूरा महल था। वहाँ पहुँचने पर मुझे राहुल के कमरे में बैठा दिया गया। थोड़ी देर में राहुल कमरे में आया, पर मैं मौसेरी बहन के शब्द भूल ही नहीं पा रही थी। राहुल ने मेरी तरफ देखा और कहा, तुम अभी तक वही सब कुछ सोच रही हो? मैं उसकी तरफ देखे जा रही थी। वो बोला, ऐसे क्यों देख रही हो तुम? यही तो सच्चा प्यार होता है, बिना बताए अपने साथी के मन की बात को जान लेना। मैं आज खुद को बहुत ही खुशनसीब समझे जा रही थी। उसने कहा, और तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें इससे भी बाहर निकाल लूँगा। आज मेडिकल ने कितनी तरक्की कर ली है, कितने उपाय हैं जो किए जा सकते हैं। कुछ एक इंजेक्शन से ही तुम्हारा रंग साफ हो जाएगा, चेहरा खिल उठेगा। तुम मुझे ऐसे ही अच्छी लगती हो, पर तुम्हारी आँखों में मैं आँसू नहीं देख सकता। इसीलिए मैंने सोचा है कि गोरे करने वाले इंजेक्शन की मदद से तुम्हें और सुंदर बनाया जाए। सच में ऐसा हो सकता है और बिल्कुल हो सकता है, और हम तो कल से ही ट्रीटमेंट शुरू कर देंगे। मैं मन ही मन बहुत खुश होने लगी और सोचने लगी कि अब बाकी लड़कियों की तरह मैं भी सुंदर दिखूंगी। मैं अब हसीन सपने संजोने लगी थी। राहुल भले ही एनआरआई था, पर उसके विचार व्यवहार से ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता था। उसका स्वभाव और रहन सहन एकदम सामान्य इंसान की तरह था। दूसरे दिन राहुल ने कहा कि उसकी डॉक्टर से बात हो गई है और वो आज रात से ही इंजेक्शन देना शुरू कर देगा और दस दिन में ही मुझे फ़र्क दिखने लगेगा।
मैं खुद को आईने में ही देख रही थी कि उतने में राहुल आया और उसने मेरा हाथ पकड़कर कहा, तुम मुझे वचन दो कि तुम इस ट्रीटमेंट के बारे में किसी को भी नहीं बताओगी। मैं नहीं चाहता कि लोग इस बात को लेकर तरह तरह की बातें बनाएँ। उस रात राहुल ने मुझे पहला इंजेक्शन दिया और मुझे नींद आ गई। सुबह उठी तो मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा था। जब मैंने राहुल को बताया तो उसने कहा कि कभी कभी किसी चीज़ का साइड इफ़ेक्ट हो ही जाता है, चिंता करने वाली कोई बात नहीं है, ठीक हो जाएगा, थोड़ा सहन कर लो। मैं कुछ नहीं बोली। दूसरे दिन फिर राहुल ने मुझे इंजेक्शन दिया, मुझे फिर से गहरी नींद आ गई और सीधा सुबह उठी तो दर्द असहनीय था, पर मैं किसी को भी बता भी तो नहीं सकती थी। राहुल मेरा ट्रीटमेंट सबसे छुपाकर जो कर रहा था। आज रात में फिर से इंजेक्शन लेने की ना तो मुझमें ताकत थी और ना ही हिम्मत। मैंने सोचा कि अगर एक दिन इंजेक्शन नहीं लिया तो कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, राहुल को बुरा न लगे, इसीलिए मैंने वो इंजेक्शन बदल दिया और उसकी जगह ताकत का कोई इंजेक्शन रख दिया। राहुल ने मुझे इंजेक्शन लगा दिया और मैंने आंखें बंद करके सोने का नाटक किया। उसे लगा कि मैं गहरी नींद में सो रही हूँ। उसके बाद जो उसने मेरे साथ किया उससे मेरे शरीर पर रोंगटे खड़े हो गए। ऐसा कोई किसी दुश्मन के साथ भी नहीं करेगा जो राहुल मेरे साथ पत्नी होने के बावजूद कर रहा था। मैं झट से उठकर बैठ गई और राहुल के चेहरे का रंग ही उड़ गया था। वो हैरान होकर बोला, तुम अभी तक सोई नहीं? मैंने गुस्से में पूछा, ये क्या कर रहे थे तुम राहुल मेरे साथ और क्यों? पहले तो उसने मुझसे झूठ बोलने की कोशिश की और जब मैंने उससे कहा कि अगर मुझे सच नहीं बताया तो मैं सबको सब कुछ सच बता दूंगी। फिर जो उसने बताया उसे सुनकर मेरे पैरों तले ज़मीन खिसक गई और अब मुझे समझ आ रहा था कि क्यों उसने इतनी सुंदर और पढ़ी लिखी लड़कियों को छोड़कर मुझसे शादी की, क्योंकि मुझ जैसी सामान्य लड़की को वो सहज ही काबू में कर सकता था। लेकिन मैंने सोच लिया था कि अब चुप नहीं बैठना है। मैंने चिल्ला चिल्लाकर घर सिर पर उठा लिया और फ़ोन करके अपने मम्मी पापा को भी बुला लिया था। शादी के तीसरे दिन ही मैं अपने मायके आ गई। आस पड़ोस के लोग तरह तरह की बातें बनाने लगे, जैसे कि सब कुछ मेरी वजह से ही हुआ हो। मेरे चरित्र पर उंगली उठाने लगे, पर मैं डरी नहीं और चुप भी नहीं बैठी। मेरी एक सहेली का पति वकील था, उसकी मदद लेकर मैंने राहुल के विरुद्ध एक केस फाइल किया। मेरी माँ ने मुझे रोकने की बहुत कोशिश की, पर मैंने सोच रखा था कि राहुल जैसे इंसान को उसके कर्मों की सज़ा तो मिलनी ही चाहिए, उसका असली चेहरा सभी के सामने आना चाहिए। केस की तारीख आई, सारी मीडिया जमा थी वहाँ। मैंने कोर्ट में राहुल की सारी हरकत बताई। दरअसल राहुल पहले से ही शादीशुदा था। उसने विदेश में ही एक लड़की से शादी कर ली थी और वो उससे बहुत प्यार भी करता था।
लेकिन वो लड़की माँ नहीं बनना चाहती थी, जिससे कि उसके शरीर पर कोई फ़र्क पड़े। और राहुल चाहता था कि उन दोनों का एक बच्चा हो, जो इस दुनिया में आए। इसके लिए उसने मेरा इस्तेमाल किया और जानबूझकर मुझ जैसी गरीब और सांवली लड़की से शादी की। उसे उन दोनों का बच्चा मेरे गर्भ में बढ़ाना था। वो बच्चा पैदा होते ही बच्चे को लेकर मुझे तलाक देकर अपनी पत्नी के पास चला जाने वाला था। अपने देश में सैरोगेसी इलीगल होने के कारण और मेरी रजामंदी के बिना ही वो मेरे गर्भ में अपना बच्चा कैसे रख सकता था? इसीलिए उसने झूठ कहकर कि वो मुझे गोरे होने का इंजेक्शन दे रहा है, मुझे इंजेक्शन देकर बेहोश करके मेरा चेकअप करता था। जिस रात को मैंने इंजेक्शन बदल दिया था, उस रात को आईवीएफ के द्वारा मेरे गर्भ में अपना बच्चा इम्प्लांट करने ही वाला था। उसकी पत्नी को अगर बच्चा नहीं चाहिए था या फिर उसे उसका शरीर ख़राब नहीं करना था, पर इसका मतलब ये तो नहीं कि उन दोनों को मेरी ज़िंदगी बर्बाद करने का हक था। मेरे वकील ने राहुल के खिलाफ ठोस सबूत पेश किए और उसे योग्य शिक्षा भी हुई। जो लोग पहले मेरे चरित्र पर उंगली उठा रहे थे, वही लोग आज राहुल के घर वालों के नाम रख रहे थे। मेरा और राहुल का तलाक हो गया। मैं आज अकेली थी, पर मेरी किस्मत मेरे साथ थी। या यूँ कहूँ कि भगवान ने ही उस रात मुझे बुद्धि दी थी और मैंने इंजेक्शन बदल दिया। दोस्तों, ये कहानी हमें ये सीख देती है कि सभी माता पिता को अपनी बेटे के लिए अमीर लड़का ढूँढने के बजाय लड़का चाहे गरीब हो पर संस्कारी लड़का देखें, क्योंकि अगर दो टाइम का खाना और सम्मान मिले तो कोई भी लड़की सुख शांति से रह पाएगी। लेकिन अगर इंसान ही ख़राब है तो वो कभी भी सुखी नहीं रह सकती। दोस्तों, पूजा ने ये कदम इसलिए उठाया ताकि आगे से कोई भी लड़के की गलती के कारण लड़की की बलि न चढ़े। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। कहानी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएँ ताकि अगली अपडेट सबसे पहले आपको मिले।